दोस्तो यह वीडियो उन लोगों के लिए जो अधीकान समय फेस्बूक पर बिताते हैं फेस्बूक यूज करते हैं तो उससे क्या होता कि आपका मोबाल डाटा जल्दी से खतम हो जाता है तो आपको मैं इस वीडियो में ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं कि जिसको ओन करने के ब पहले अपने फेस्बूक पॉप इन करने के बाद आपको यहां पर राइट हैंड साइड में उपर की नवर में त्री लाइन स्टिक देखती होगी यहां पर आपको जाना है यहां पर क्लिक करना तो त्री लाइन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज जो ओपन होता है यहां पर आपको स्क्रोल डाउन करना निच्छे जाना है और यहां पर आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी का ओप्शन्स मिलता है तो आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी के ऊपर क्लिक करना है उसके बाद फिर आपको एक नया पेज ओपन होता है वहां यहां पर आपको data saver का options so होता दीखता है यहां पर आपको data saver के options के ओपर click करना है तो यहां पर आपको इसको यह भी फिलाल में बंढ है तो मैं इसको enable कर लेता हूं इसको मैं जैसे चालो ON करता हूं तो यहां लिखा हुआ है कि turning this on will reduce image size and stop videos from playing automatically to help use less data यह बोल रहा है कि अगर आप facebook का data server on करोगे तो आपके image की size कम कर दी जाएगी और आपके जो facebook के video auto automatic play होने वाले video को बंद कर दिया जाएगा तो मैं जैसे इसको मैंने on कर लिया यहां पर मैं आपको बता देता हूँ यहां पर लिखा हुआ है जब आप cellular data copy करने के लिए switch करते हो तो हमें आप यहां पर लिखा हुआ है कि इसे वान करने से सवी का अकर कम हो जाएगा और आप कम data copy करने मदद करने के लिए वीडियो को सव चलाने से रोग दिया जाएगा तो दोस्तों इसी तरह से आप अपने facebook के अंदर Android data को save कर सकते हो जिससे आप दिन भर यूज करोगा facebook को तो भी आपका data खतम नहीं होगा तो आई होप अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक करें सेर करें और मेरे चैनल पर पहली बार आये हो तो मेरे चैनल को सब्सक्र